हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं relations and functions. Relations and functions ये चैप्टर 11th और 12th दोनों में है। तो जब 12th में बच्चे ये पढ़ते हैं तो 11th वाले पोर्शन को उन्हें रिवाइज करना पड़ता है, भूल जाते हैं। इसलिए हम ये टॉपिक 11th से स्टार्ट करके 12th तक कंटिन्यू करेंगे, जिससे उनको इजीली कनेक्ट करने में आसानी हो। और सबसे पहले इसमें हमें डिस्कस करना है Cartesian Product. Cartesian Product क्या होता है, हम एक एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करेंगे। मान लीजिए क्लास 11th के बच्चों को, जिनका नाम राम और मोहन है, दो बच्चे हैं और इनको क्लास 11th में तीन लैंग्वेज में से एक चूज करना है, इंग्लिश, हिंदी, संस्कृत। तो राम के पास तीन ऑप्शन हैं। बाद में हम जब इसको लेंगे तो राम को हम आर से रिप्रेजेंट करेंगे और मोहन को एम से, इंग्लिश को ई से, हिंदी को एच से और संस्कृत को एस से। तो राम के पास तीन ऑप्शन है। राम इंग्लिश ले सकता है, हिंदी ले सकता है और संस्कृत ले सकता है। इन तीनों में से एक लेना है। तो राम के पास तीन ऑप्शन है। हम अगर ऑप्शंस को इनको दिखाएं तो सबसे पहला ऑप्शन है आर ई, मतलब राम, आर ई का मतलब है कि राम ने इंग्लिश को चूज़ किया है, तो हम इसको कहेंगे आर ई। राम हिंदी भी चूज़ कर सकता है तो आर एच, और राम संस्कृत भी चूज़ कर सकता है तो आर एस। आगे देखिए, मोहन के पास भी तीन ऑप्शन है। मोहन इंग्लिश ले सकता है, हिंदी ले सकता है, संस्कृत ले सकता है। तो हम इनको इस तरह से दिखाएंगे, मोहन इंग्लिश ले सकता है, मोहन हिंदी ले सकता है और मोहन संस्कृत ले सकता है।
इसमें एक क्रम निर्धारित है। पहला जो अक्षर दिखा रहा है वो है स्टूडेंट और सेकंड वाला दिखा रहा है लैंग्वेज। ये इस तरह के जो क्रम है इसको कहते हैं ऑर्डर्ड पेयर। तो ये सारे ऑर्डर्ड पेयर्स हैं, आर ई, आर एच, ये सारे ऑर्डर्ड पेयर हैं। ऑर्डर्ड पेयर का मतलब है इनका क्रम, सीक्वेंस निश्चित है, हम इसको उलट नहीं सकते, क्योंकि हमने जो सिस्टम बनाया कि पहला स्टूडेंट को रिप्रेजेंट करेगा, दूसरा लैंग्वेज को, तो ये R E, R H, R S यही रहेंगे। अगर मान लीजिए हम इनको चेंज करके एच एम लिखें या एस एम लिखें तो ये एस एम ये इसके बराबर नहीं होगा, जो ओरिजिनल हमारा था, डिफरेंट होंगे। ऑर्डर्ड पेयर्स का, का मतलब है क्रम इनका निश्चित है और ये डिफरेंट है। किस तरह से डिफरेंट है, जैसे कि आपने कोऑर्डिनेट में देखा होगा, कोऑर्डिनेट सिस्टम में कि जब हम पॉइंट्स प्लॉट करते हैं, मान लीजिए पॉइंट टू थ्री हमें प्लॉट करना है, तो वन टू और वन टू थ्री, तो टू थ्री के लिए एक पॉइंट यहाँ मिलेगा, दिस इज टू थ्री। अगर हम इसको उलट दें तो क्या आएगा, थ्री टू, थ्री एंड टू यहाँ कहीं आएगा। आपको बिल्कुल क्लियर दिख रहा है कि टू थ्री जो पॉइंट है it is different from three two, बराबर नहीं है। ये ऑर्डर्ड पेयर्स है। ऑर्डर्ड पेयर्स मीन्स इनका ऑर्डर, ऑर्डर मीन्स क्रम निश्चित है, चेंज करेंगे तो ये बदल जाएगा। So this is the meaning of ordered pair. ये हमें यहाँ से समझ में आया कि जब भी हम इस तरह के बनाएंगे तो ये ऑर्डर्ड पेयर्स कहलाएंगे, इनका क्रम निश्चित है। सो, अब हम इसी को जो ऑर्डर्ड पेयर्स हैं इनको एक सेट के रूप में लिखें तो कैसे लिखेंगे। ऑर्डर्ड पेयर्स ये जो बन गए वो सिक्स एलिमेंट्स का एक सेट बना रहे हैं, R E, R H, R S, M E.
M H M S. ये ऑर्डर्ड पेयर का एक सेट हो गया। इसको Cartesian Product कहते हैं। कैसे? अगर ए एक सेट है जो कि स्टूडेंट्स का सेट है, वो है राम और मोहन, और जो दूसरा सेट बी था वो लैंग्वेजेस का सेट है, अब उसमें है इंग्लिश, हिंदी और संस्कृत। तो आप देखें R E R H R S, ये तीन बन गए। ऑर्डर पेयर्स कहेंगे एम ई एम एच और एम एस, तीन ये बन गए। तो ये ऑर्डर्ड पेयर का सेट है, इसी को हम Cartesian Product कहते हैं। तो Cartesian Product को अगर हम डिफाइन करें तो वो क्या होगा? Cartesian Product की डेफिनेशन अगर हम लिखेंगे तो यह है, पहली चीज़ तो ये होना चाहिए कि let A and B are two non empty sets, non empty sets. A और बी नॉन एम्प्टी सेट्स होना चाहिए, क्योंकि अगर एम्प्टी सेट्स होंगे तो उनका Cartesian Product भी एम्प्टी बनेगा। Then Cartesian Product of A and B is the set of all ordered pairs. जितने भी ऑर्डर्ड पेयर्स होंगे उनका set. It is denoted by A cross B. तो इस तरह से ये जो सेट अभी हमने यहाँ लिखा था जिसमें ए भी है बी भी है, तो ए क्रॉस बी होगा। इसको भी ए क्रॉस बी लिख सकते हैं। ये भी ए क्रॉस बी है। और दूसरा एग्जाम्पल भी लेंगे। यहाँ पर हम लिख लेते हैं कि ए हमने लिया था राम और मोहन और बी लिया था इंग्लिश, हिंदी, संस्कृत। तो इनका A cross B Cartesian Product है। इसमें ए क्रॉस बी का मतलब अगर हम इसको डिफाइन करें तो ए क्रॉस बी में जो एलिमेंट्स होंगे वो एक्स वाई टाइप के होते हैं, ऑर्डर्ड पेयर्स टाइप के, सच that पहला एलिमेंट ए से होता है और दूसरा एलिमेंट बी से होता है। ये ज़रूरी है। अगर हम बी क्रॉस ए लिखेंगे तो वाई एक्स टाइप के एलिमेंट होंगे जिसमें पहला एलिमेंट बी का होगा, दूसरा ए का होगा। तो आपको ये भी यहाँ से क्लियर हो रहा है कि A cross B is different from B cross A. एक हम और एग्जाम्पल लेकर ए क्रॉस बी बनाएंगे और फिर देखेंगे कि ए क्रॉस बी और बी क्रॉस बी क्या आते हैं। जैसे मान लीजिए ए ले लीजिए वन टू थ्री और बी ले लेते हैं फोर फाइव, तो क्या बनेगा A cross B? A cross B बनेगा one four one five, ordered pairs बनेंगे वन फोर वन फाइव, फिर two four two five, two four two five, three four three five. ये ए क्रॉस बी है। बी क्रॉस ए क्या होगा? बी से four one four two four three, four one four two four three, five one five two five three, five one five two five three. यहाँ से बिल्कुल क्लियर है कि ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए बिल्कुल अलग हैं। A cross B is not equal to B cross A, क्योंकि पहले ही बता चुके हैं कि ये ऑर्डर्ड पेयर ही डिफरेंट है। वन फोर एक ऑर्डर्ड पेयर है तो फोर वन दूसरे टाइप का है, इसलिए ये ए क्रॉस बी और बी क्रॉस बी इक्वल नहीं है। अब जैसा मैंने पहले बताया था कि ऑर्डर्ड पेयर्स डिफरेंट होते हैं, तो इक्वल अगर हैं तो उनके करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स भी इक्वल होने चाहिए, यानी equality of ordered pairs.
अगर दो order corresponding elements are equal, corresponding elements are equal, जैसे x plus one and three x plus five equal to five and eleven, x ना लेके हम y ले लें मान लीजिए, three y plus five equal to eleven, ये इक्वल हैं अगर, तो इसका मतलब करस्पॉन्डिंग एलिमेंट, करस्पॉन्डिंग इज पहला एलिमेंट पहले के बराबर होगा, दूसरा एलिमेंट दूसरे के बराबर होगा, ये हमें समझना पड़ेगा। तो इक्वल है, it means x plus one is equal to five, तो x इक्वल टू क्या आएगा, four, three y plus five equal to eleven, तो y क्या आएगा, टू। तो if two ordered pairs are equal it means corresponding elements are equal. अब अभी हमने देखा था ए में जो एलिमेंट्स हैं, मान लीजिए थ्री फोर फाइव, और बी में जो एलिमेंट है सिक्स सेवन, तो ए क्रॉस बी में कितने एलिमेंट्स होंगे ये हमें देखना है। पहले तो हम ए क्रॉस बी बना लें, three six three seven four six four seven five six five seven. अब number of elements in A कितने हैं, N A means number of elements in A three है। Number of elements in B कितने हैं, टू, और number of elements in A cross B कितने हैं, one two three four five six. ये ऑर्डर्ड पेयर्स में ही होंगे, तो ये सिक्स हैं। सिक्स को अगर आप थ्री इंटू टू लिख दें तो ये आ जाएगा number of elements A into number of elements B. तो ये एक फॉर्मूला बन गया। अगर हमें number of elements A cross B के निकालना है तो simply number of elements of A और number of elements of B को मल्टीप्लाई कर देंगे and we'll get the number of elements in A cross B.
ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इससे हम क्वेश्चंस करने में हमें मदद मिलेगी। अब ऑर्डर्ड ट्रिपलेट भी होते हैं। ऑर्डर्ड ट्रिपलेट ये क्या है? जैसे एक एग्जाम्पल ले लीजिए, A equal to one two, two element है इसमें, और आपसे कहें कि find A cross A cross A, तो पहले हम ए क्रॉस ए निकालेंगे। ए क्रॉस ए क्या होगा? वन के ए का ए के साथ ही क्रॉस है, तो वन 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 टू, कितने एलिमेंट होंगे? ए में टू है और इस ए में भी टू है, तो फोर होंगे इसमें, टू वन टू टू। अब अगर आपको A cross A cross A चाहिए है तो आप इस तरह से देखेंगे, वन वन के साथ वन आएगा, वन वन वन, फिर वन वन के साथ टू के साथ तो वन वन टू। अब इसका इन दोनों के साथ वन टू वन और one two two, one two two, फिर two one one, two one one, two one two, two one two, फिर लास्ट बचा टू टू के साथ इन दोनों को लेंगे, two two one, two two two. Number of elements in A cross A cross A कितने होंगे? वही formula, number of elements in A, तीन बार इसको मल्टीप्लाई करिए, इसमें टू है, इसमें टू है, इसमें टू है, एट होना चाहिए। चेक कर लीजिए क्या इसमें एट एलिमेंट्स हैं, one two three four five six seven eight. So this is called order triplet. So in this way we have learned what is Cartesian product. अब जो हमारा मेन टॉपिक है वो है Relations, क्योंकि Relations को पढ़ने से पहले हमें Cartesian Product समझना बहुत ज़रूरी था, इसलिए हमने इसको लिया। अब Relations, एक्चुअली रिलेशन जो शब्द या वर्ड है वो इंग्लिश या अपने हिंदी के संबंध से ही लिया गया है। जैसे हमारे फैमिली में बहुत सारे रिलेशंस हैं, father, mother, brothers, sisters, uncle, aunty and so on. इसी तरह से नंबर्स में भी रिलेशंस हैं, greater than, less than, equal, etcetera. Sets में भी हो सकते हैं, सब सेट्स। ये सारे रिलेशंस हम यहाँ पर पढ़ने जा रहे हैं और शुरुआत उसी फैमिली से हम करके देखेंगे कि किस तरह से ये डेवलप होते हैं। और इसके लिए एक हमने एग्जाम्पल लेके देखते हैं। ये एक, एक सेट है, set of all gents members of a family. इसमें अगर बच्चे हैं तो जेंट्स मतलब बॉयज़ भी होंगे और बेबी बॉय भी होगा। छोटा बच्चा है तो इसको हम बेबी, यानी सारे जेंट्स मेंबर इसको हमने सेट में ले लिए हैं। और बी एक सेट है, सेट ऑफ ऑल लेडीज़ या लेडी मेंबर्स, इसमें गर्ल्स होंगी। अगर छोटा बच्चा है गर्ल तो बेबी गर्ल, ये दो सेट ले लिए हैं। तो सेट ए को मैं फादर होंगे, S E denote elder son, S E का मतलब एल्डर सन, एस वाई का मतलब यंगर सन। तीन ही एलिमेंट लेते हैं, mother, younger daughter Elder daughter, younger daughter. अब इसमें जो मैं पहले बताया था कि ये जो Relations हैं हम फैमिली से ही स्टार्ट कर रहे हैं, तो इनमें जो Relations हम डेवलप कर सकते हैं उनको लिखेंगे। जैसे आर वन जो रिलेशन है मान लीजिए ब्रदर का है, तो ब्रदर वाले रिलेशन में कौन-कौन से एलिमेंट्स आएंगे ये हमें देखना है। जैसे elder son S E is the brother of D and he is also brother of D Y. तो हम S E D S E D Y S Y D Y, चार मेंबर होंगे। और इससे पहले अगर हम ए क्रॉस बी भी बना लें तो ये बाद में हेल्प करेगी हमें। इसमें जो एलिमेंट्स आएंगे एफ एम, पहला एलिमेंट हम ए क्रॉस बी बना रहे हैं, पहला एलिमेंट से F M, F D, F Y, F D, F D Y, फिर S E M, S E D, S E D Y, फिर एस वाई से भी तीनों ले लीजिए, S Y M, S Y D, एक और आएगा एस वाई डी वाई। इस तरह से आप देखें ए क्रॉस बी में थ्री आए और थ्री आए, नाइन एलिमेंट्स हो गए। अब जो हमने रिलेशन डिफाइन किए हैं वो लिखेंगे एक एक करके, फिर देखेंगे क्या होता है। ये रिलेशन एक बार फिर से लिख लीजिए। R one is a brother of, relation है is a brother of, तो ये आएगा। आर वन में कौन कौन से एलिमेंट होंगे? S E is brother of D, S E is the brother of D, S E is the brother of D Y, S Y is the brother of D and S Y is the brother of D Y. ये पहले बताया एस ई और एस वाई क्या है, सन है और ये डॉटर्स हैं, फैमिली एक ही है। तो एल्डर सन एल्डर डॉटर का भी भाई है, एल्डर सन यंगर डॉटर का भी भाई है, यंगर सन एल्डर डॉटर का भी भाई है और यंगर सन यंगर डॉटर का भी भाई है। चार एलिमेंट्स इसमें आए ब्रदर ऑफ में। Are to देखिए, एक और ले लेते हैं, फादर ऑफ। इसमें कौन कौन से एलिमेंट्स आएंगे? F is a father of D, माने F D, F is a father of D Y, इसमें दो ही एलिमेंट होंगे। एक और आप ले सकते हैं, आर थ्री मान लीजिए, son of S E is the son of M, तो इसमें जो एलिमेंट आएगा एस ई एम और S E S Y is also son of, S Y also son of M. ये तीनों सेट्स को हम स्टडी करते हैं, फिर देखेंगे इससे क्या रिजल्ट आता है। फिर से देखिए, ए और बी दो सेट्स हैं, एक ही फैम-, फैमिली के सेट्स बनाए हैं। ए में जेंट्स मेंबर हैं और बी में लेडीज़ मेंबर हैं। इनमें हमने सबसे पहले रिलेशन आर वन डिस्कस किया, एक सबसे पहले ए क्रॉस बी बना लिया थ्री और थ्री नाइन एलिमेंट से। फिर एक रिलेशन डिफ-, डिफाइन किया R one is a brother of, तो एस ये हमने इससे देखा एस ई इसका ब्रदर इसका है और इस तरह से चार एलिमेंट मिले। फादर ऑफ में देखा एफ डी का फादर है, एफ डी वाई के फादर हैं, दो एलिमेंट मिले। और आर थ्री सन ऑफ लिया तो इसमें तीन और भी ले सकते हैं, हस्बैंड ऑफ एट्सेट्रा। तो केवल हम ये देखना चाहते हैं कि जो ए-, ये जो चार एलिमेंट हैं क्या ये इसमें है। जैसे एस ई डी हमें इसमें ढूंढना पड़ेगा, है इसमें। फिर इसके बाद एस ई डी वाई ये भी है, फिर S Y D E, S Y D E भी है और एस वाई डी वाई ये भी है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो आर वन है वो ए क्रॉस बी का सबसेट है।
अब आर टू देखिए, आर टू में दो एलिमेंट है, F of D, F of D, F of D Y, ये दोनों इसमें हैं, तो इसको हम कह सकते हैं कि R two is the subset of A cross B. फिर एक और ले लीजिए आर थ्री, आर थ्री कहाँ है? आर थ्री में दो element S E M, S E M ये है, और S by M, S by M, या तो ये, हम्म, एस ई एम और एस बाई एम ये है, दोनों हैं, तो आप कह सकते हैं कि R three is also subset of A cross B. इससे ये प्रूव हुआ कि any relation defined in A cross B is the subset of A cross B. ये यहाँ से हमने प्रूव किया कि ए क्रॉस बी एक सेट, हमने ए और बी एक सेट लिया था, उसमें हमने Cartesian Product A cross B बनाया। फिर ए से बी तक तीन रिलेशन या इससे ज़्यादा भी हम डिफाइन करेंगे, कर सकते हैं, बनाए, तो वो सारे ए क्रॉस बी के सबसेट हैं। तो इसको हम इस तरह से कहेंगे कि any relation defined in A cross B is the subset of A cross B. तो ये एक इम्पॉर्टेंट रिजल्ट आया, any relation, any relation defined in A cross B is the subset of A cross B. यहाँ से रिलेशन की डेफिनेशन हम बना सकते हैं। तो रिलेशन क्या है उसको डिफाइन करने के लिए हम लिख सकते हैं कि सबसे पहली जो शर्त होती है कि A and B, A and B are two non empty sets, non empty sets. ये पहली कंडीशन है कि जब हम रिलेशन डिफाइन कर रहे हैं तो एम्प्टी होंगे तो वो ए क्रॉस बी भी एम्प्टी होगा और रिलेशन डिफाइन करना मुश्किल होगा। तो let A cross B are two non empty sets, then a relation, then a relation from set A to set B is the subset of A cross B. ये डेफिनेशन हो गई रिलेशन की, जो हमारा टॉपिक था मेन, कि relation is the subset of. Relation को अगर हम आर से डिनोट करें तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं a relation R, a relation R from set A to set B is the subset of A cross B. ये हमें ध्यान रखना है। अब एक और एग्जाम्पल से हम रिलेशन को समझेंगे। मान लीजिए ए एक सेट है minus one one zero minus two two three, और बी एक दूसरा सेट है one one zero four five, और एक रिलेशन हम डिफाइन कर रहे हैं R such that X Y, X belongs to A, Y belongs to B. यहाँ रिलेशन, ये तो इतना Cartesian Product ही हो गया, लेकिन जब तक आप रिलेशन डिफाइन नहीं करेंगे तब तक ये नहीं। अब रिलेशन हो गया y equal to x square, यानी हम इस तरह का रिलेशन डिफाइन करना चाहते हैं कि पहला एलिमेंट दूसरे का, दूसरा एलिमेंट पहले का स्क्वायर है, और इसको हम थोड़ा पिक्टोरियल फॉर्मेट में करेंगे। ए है minus one one zero minus two two three, और बी में एलिमेंट्स लिए हैं one zero four five. Definition क्या कहती है कि x, ये x है और ये y वाले हैं, तो इसका स्क्वायर इससे रिलेटेड है, माइनस वन का स्क्वायर क्या आएगा, वन, तो वन इससे रिलेटेड हुआ, वन का स्क्वायर भी वन है तो ये भी इससे रिलेटेड हो गया। जीरो का स्क्वायर हम जीरो कह सकते हैं, ये इससे रिलेटेड हो गया। माइनस टू का स्क्वायर प्लस टू, टू का स्क्वायर भी फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन होता है जो कि इसमें नहीं है तो इसमें नहीं आएगा। तो ये जो फॉर्मेट है वो एरो डायग्राम भी कह सकते हैं आप इसको, एरो डायग्राम। अब इसको सेट फॉर्म में लिखें और तो वो क्या आएगा, माइनस वन वन, क्या बस इसमें ध्यान रखना पहले एलिमेंट का स्क्वायर दूसरा एलिमेंट है, one one zero zero minus two four plus two four. ये एक रिलेशन डिफाइन हो गया। तो इस तरह से रिलेशन को हमने तीन तरह से डिफाइन कर दिया। ये जो रिलेशन है ये बिल्डर फॉर्म में है। इसी रिलेशन को हमने डिफाइन किया तो ये रोस्टर फॉर्म कहलाया, और इसी रिलेशन को पिक्चर फॉर्म में, एरो डायग्राम में, इसको विजुअल फॉर्म भी कह सकते हैं। इस तरह से किसी भी सेट को रिप्रेजेंट करने के ये तीन मेथड हमने देखे, visual form, roster form, builder form. ये था Relations and Functions में दो चीज़ें हमने सीखी, रिलेशंस क्या है और Cartesian Product क्या है। अब आगे ये नेक्स्ट वीडियो में जारी रहेगा। इसके बाद हम पढ़ेंगे इमेजेस, प्री इमेजेस, फिर इसके बाद रिलेशन जैसे ए से बी की तरफ है, अगर केवल सिंगल सेट ही हो तो ए क्रॉस ए में रिलेशन कैसे डिफाइन करेंगे, और डोमेन, रेंज कोडोमेन एटसेट्रा, ये नेक्स्ट वीडियो में होंगे। पर आगे वाले वीडियो को समझने के लिए ये सारा एक बार आपको रिवीजन करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे मुझे भी आगे वीडियो बनाने में मदद मिलेगी। Thank you very much.